अशान साहब ये बताएं तो सही कौन आ गया है स्टूडियो में?
मेरा ख्याल ऑपरेशन थिएटर से निकल के आ गए हैं, कोई सर्जन लग रहे हैं।
मैं नहीं पहचाना इन्होंने।
यार बताओ तो सही कौन हो यार?
ओ।
ओ, ओ फीके तुम?
हाँ।
ये फीका मैं छाना हूँ।
ओ
हम लोग मास्क पहन के फिरते हैं अब।
अच्छा।
यार मास्क मास्क तो उतारो यार, स्टूडियो में हो यार।
हाँ, हमने नहीं आता ना। मलक साहब कहते थे बड़ी जहरीली इस वक्त फिजाई गलूदी बनी हुई है।
आलूदगी आलूदगी।
आलूदगी।
हाँ, वो कहते थे कि मास्क पहन के फिरो वरना बीमार हो जाओगे।
हम्म
हाँ बिल्कुल।
फीके वो बाहर जब निकलते हैं तो मास्क पहनते हैं, अभी तुम अंदर हो, कोई फिजा जहरीली नहीं है, मास्क उतारो।
हाँ।
नहीं, मैं तो हर वक्त ही पहने रखता हूँ। अम्मा कहती है सियाने कहते हैं सेहत है तो जहान है।
हम्म
यार वो जान है तो जहान है कहा जाता है।
जान भी तो यूं दे दे, सेहत हो तो सेहत ही ना हो जान की।
फीका तो मास्क पहन के ही सोता है।
हैं?
खाते पीते कैसे हो, मास्क पहन के ही खा लेते हो?
इधर से मैंने बोतल पी थी, मलक साहब ने मेरे से पांच बोतलें मंगाई तो उनके मेहमान चार आ गए।
अच्छा।
कहते ले पी के पंजवी तू उड़ा।
वाह।
हम्म,
हाँ, मलक साहब का मैं जाके सारे काम कर देता हूँ।
अच्छा।
अच्छा।
हाँ, जब मैं आ जाता हूँ ना फैक्ट्री से
हाँ
हाँ।
तो मलक साहब आवाज मारे ना, आजा फीके, मैं जगड़ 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 जगड़, मुझे रोज सौ रुपया दे देते हैं।
कर दे। चलो अच्छी बात है, अच्छी बात है। चलो मास्क तो उतारो यार, बात सही से कर लेंगे।
यार
यार आवाज नहीं आ रही
यार आ रही है वो, हमारे जो व्यूअर्स हैं वो देख रहे हैं ना, सही से देखेंगे कि फीका और छाना बैठे यार, मास्क पहन के फिर पहचाना नहीं जाता ना।
यार, बात ही करनी है ना, ऐसे ही कर लेते हैं। मुंह क्यों वहां ने ऐसी कड़ा सुल्तान लाई तो मुस्तफा कड़ैशी।
यार फीके मैं तो मास्क उतार रहा हूँ, मेरा तो दम घुट रहा है यार।
तुम तो हो ही अवारा गर्द।
ओहो
ये तो पहन ही नहीं था रहा। मैंने अम्मा से कहा वो छाना नहीं पहन रहा मास्क, मैं नहीं उनको लेके जा रहा।
अच्छा।
अम्मा कहती है आवारा गर्द, गल ही नहीं सुनता।
हाय।
पता है क्या है?
हाँ
इस वक्त मलक साहब कहते हैं कि दुनिया में सबसे गंदी हवा है लाहौर में।
सही कहते हैं मलिक
बिल्कुल सही।
तो फिर कहती है इतनी जहरीली हवा में और हर तरफ धुआं है, तो मास्क नहीं पहनोगे तो सारा ही अंदर धुआं, ਅੰਦਰੋਂ ਬਾਹਰੋਂ फिर एक हो जाओ काले।
नहीं, बात तो ठीक है, बात बिल्कुल ठीक है। जब तक ये धुएं का, स्मोक का मसला हल नहीं होता, मास्क पहनना चाहिए और तुम बहुत अच्छा करते हो यार।
हाँ बिल्कुल।
Thank you.
चलो यार फीके और छाने, ये मास्क उतार दो। ये तुम्हारे सामने अफसर बैठा है, अफसर के सामने तुम्हें धुआं कुछ नहीं कह सकता।
ਧੂਏ ਨੇ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਸਾਡਾ ਕੀ ਕਰੇਗਾ?
यार तुम्हें पहले ही बताया था ये धुएं से नहीं है, ये ब्लैक ब्यूटी है।
वो क्या होती है ब्लैक?
माइकल जैक्सन को देखा है?
हाँ, माइकल जैक्सन।
वो फोत हो गया है, वो ब्लैक ब्यूटी था। ये नहीं जो ट्रंप के साथ इलेक्शन लड़ रही है कमला हैरिस, वो ब्लैक ब्यूटी है।
यार तुम किसकी बात कर रहे हो? माइकल जैक्सन कमला हैरिस, वो मलिक साहब से आगे नहीं निकलता, तुम माइकल जैक्सन कमला की बात कर रहे हो।
मलिक साहब सही कह रहे हैं। हाँ। उनके अपने बेटे भी सारे मास्क पहन के बाहर निकलते हैं।
सही।
हाँ, मलिक साहब भी मास्क पहन रहे हैं।
हाँ।
कहते हैं गवर्नमेंट ने ते कुछ सोचना नहीं ते ਅਸੀ ਤੇ अपना सोचिए।
नहीं फीके, हुकूमत भी इस पर काम कर रही है और बहुत संजीदा है, बहुत सीरियस है। ये हमारी सीनियर वजीर है ना पंजाब की, मरियम औरंगजेब साहिबा, उन्होंने कहा है कि इस सूरत हाल से निमटने के लिए अगर मसनूई बारिश भी करना पड़ी तो वो भी बरसाएंगे ताकि लोगों को इससे निजात मिल सके।
ਕਦੋਂ ਬਰਸਾਨੀ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਨਜ਼ਰ ਆਣਾ बंद हो जाएगा। अभी थोड़ी मस, मसोग है।
यार उन्होंने ग्रीन लॉकडाउन लगाया है यार पंजाब हुकूमत ने।
नहीं तो आ, मलिक साहब कहते हैं कि करा दें मसनूई बारिश।
हाँ।
अभी इतनी ज्यादा तो हो गई है यहाँ पे पोल्यूशन।
फिक्र न करो फीके, कर रहे हैं बंदोबस्त इस चीज का भी।
ਕੱਛੇ ਕੱਢ ਲਵੋ, ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਣ ਵਾਲੀ
यार
बारिश में नहाएंगे।
और जाहिल आदमी, किसी पढ़े लिखे आदमी की बात सुन लो। तुम्हें पता है मसनूई बारिश कैसी होती है?
ऐसे।
और भाई पौधों को पानी देने वाला जो फुहारा होता है ना, उसको भर के जहाज में रख लेते हैं।
हाँ।
जहाज जब ऊपर जाता है तो फिर वो बारिश करते हैं उससे ऐसे।
हेलो, वो तो इतना फुहारा होता है, वो बारिश करनी है कि कड़ूली करनी है?
यार वो छोटा फुहारा नहीं होता, उसी तरह का बड़ा फुहारा होता है।
यार तुम क्या उसको फजूल गलत इंफॉर्मेशन दे रहे हो? वो यार उसके लिए बादल थोड़े से चाहिए होते हैं, उसमें फिर केमिकल के जरिए वो क्लाउड सीडिंग करवाई जाती है, फिर मसनूई बारिश होती है। ये बड़ा महंगा एक प्रोसीजर है ये।
सौ रुपये ਦਾ।
लाखों करोड़ों रुपए लगते हैं इसके ऊपर फीके, सौ रुपए से बाहर तो निकलो ना जरा।
तो मलक साहब से ले लें। मलक साहब को करोड़पति हैं वो।
अच्छा।
मलिक साहब है, आईएमएफ है।
वो कहते हैं कि इंसानी खिदमत के लिए पैसे खर्च करने चाहिए।
बड़ी अच्छी बात है।
ਉਹ ਤਾਂ ਮਲਕ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਨੇ ਇੰਨੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੀ ਦੇਣੇ?
हम मुझे रोज सौ रुपया देते हैं।
ਲਓ।
ये रोज के सौ रुपए पे खुश है और मलिक साहब से आगे नहीं निकलेगा कभी भी फीके।
सौ रुपए
सौ रुपया थोड़ा होता है, दो छल्लियां आती हैं उसकी और दो कुल्फियां।
दो छल्लियां दो कुल्फियां,
या दो छल्लियां ले लो या फिर दो कुल्फियां ले लो।
अच्छा ये बताओ अब आ कहाँ से रहे हो यहाँ?
हम वापडा के दफ्तर गए हुए थे।
अच्छा।
वापडा के दफ्तर?
हाँ हाँ।
क्यों?
वो ये जो छाना है ना, किसी को बताना ना, इसको अरशद हो रही है ना हमारे मोहल्ले में, और बिजली चोरी करते हैं।
हाँ। हाँ।
उन्होंने इसको कहा कि तुम इतना बिल क्यों भरते हो, तुम माचिस की तीलियां बिजली के मीटर च तुन दे
मीटर टेम्परिंग,
तो मीटर स्लो हो जाएगा। तो ये माचिस की तीलियां लेके तो मीटर कर रहा था अपना स्लो, तो ऊपर से वापडा का बंदा आ गया, उसने इसको पकड़ लिया था। तो कहते हैं थाने ही लेके जावांगे।
हाँ बनता है, थाने ले जाना बनता है उनका।
ऐसे शुक्र है मैं फैक्ट्री से आ गया था।
अच्छा।
तो उसने फिर मेरे मुंह को छोड़ दिया था।
लो।
तुम्हारे मुंह पे कैसे छोड़ दिया?
ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਬਾਜੂਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਹੈ, ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਛੱਡੇਗਾ ਤੇ ਤੇਰਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੀ ਹੋਣਾ। अच्छा बदतमीजी करते हो। मैंने कहा वो कसमें उठा रहा कि मैंने अभी अभी ही की थी।
यार मैं बिजली चोरी तो नहीं कर रहा था, मैं तो तीलियां लगा के चेक कर रहा था कि वाकई इससे मीटर स्लो होता है कि नहीं होता।
ये काम बंदा करता ही देखा देखी है।
हाँ।
तुम क्यों बिजली चोरी का बंदोबस्त कर रहे थे?
बस वो अरशद ने मुझे गलत पट्टी पढ़ाई थी।
अरशद के पास तुम बैठते ही क्यों हो?
हाँ।
अब्बा कहते हैं कि बुरी सोबत जो होती है ना, यही बंदे का बेड़ा गड़ा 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 करती है।
हाँ। सही कह रहे हो।
उसने फिर इसको छोड़ दिया था कि मीटर ला के ले गया वो।
फिर मलक साहब ने फोन करके कहा कि नहीं ये करते नहीं है चोरी, तो ये उस किसी के कहने पे ये बच्चे ने हरकत की है।
हाँ।
अच्छा।
तो माफी दे दियो।
ठीक।
तो फिर हम गए थे वापडा के दफ्तर।
अच्छा अच्छा अच्छा।
फीस साहब से भी माफी मांगी हमने। फीस साहब बड़े नेक आदमी हैं।
अच्छा।
वो कहती है ना मैं रिश्वत लेता हूँ और ना मैं काम खराब होने देता हूँ।
अच्छा।
तो मैंने कहा जी आप रीडिंग चेक कर लें, आप हमने कोई इसको स्लो नहीं किया, वो तो रीडिंग ठीक थी तो बस उन्होंने हमें छोड़ दिया।
हाँ इसीलिए छोड़ा, कहते हैं कि हमने चेक कर लिया है।
अच्छा।
तो उन्होंने मुझे उबलिया अंडा भी खुआया।
वापडा वालों ने?
हफीज साहब ने।
हफीज साहब ने? ओ होए होए होए, देसी था फार्मी था?
मैं कहा ਨਾਲ ਨਮਕ ਵੀ ਦਿਓ। कहते वो नहीं हैगा घर जाके खा लेना। मैं कहा फिर नमक नहीं हैगा ते फिर छिल के दियो।
यार फीके मैं तुम्हें एक काम बताता हूँ, तू लुट मार भी करेगा सारे के सामने तो तेन पूछेगा भी कोई नहीं।
वो कौन सा काम है?
ਵਿਆਹਾਂ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਲੁੱਟਿਆ ਕਰ।